आप देख रहे हैं राष्ट्रीय हिन्दी न्यूज़।
नमस्कार, मैं वेदिका और आप देख रहे हैं राष्ट्रीय हिन्दी न्यूज़। देश भर में तो जहां भाजपा सरकार विकास कार्य में लगी है, लेकिन आज भी विभिन्न कारणों से कुछ क्षेत्र पिछड़ेपन का शिकार हैं, जहां की जनता आज भी अपने गांव में एक महज पक्की सड़क के लिए परेशान है। इसी वजह से जनता को मजबूर होकर सड़क नहीं तो वोट नहीं का निर्णय लेना पड़ता है। इसी कड़ी में गोंडा जनपद के तुलसीपुर माझा से ये खबर सामने आई, जहां गांव के ग्रामीणों ने सड़क न बनने पर दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में अपने मताधिकार का बहिष्कार करने की चेतावनी दी और साथ ही साथ विरोध प्रदर्शन भी किया। ग्रामीणों का कहना है कि कई बार प्रदर्शन पत्र देने के बाद मानक विहीन मार्ग बनाया गया, लेकिन वो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र होने के कारण कुछ समय के बाद ही उन सड़कों में गड्ढे हो जाते हैं। आइए देखें हमारी ब्यूरो रिपोर्ट।
बात ऐसा है कि हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी बीतती चली गई, सब इसी में मतलब समाहित हो गए, कोई किसी को मतलब सुख सुविधा नहीं मिल रहा है। आने वाली पीढ़ी उसके लिए भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि हमारी लोग की तो जो है तो बीती चुकी है, लेकिन अब उन लोगों की कैसे कटेगी। जैसे डेढ़ दो मीटर पानी इस पर हो जाता है, नाव से चलते हैं, इस सड़क का कोई वजूद नहीं रह जाता है उस समय जब बाढ़ आता है।
जैसा कि आपने सुना, ग्रामीणों का कहना है कि बाढ़ और बरसात के दिनों में जब नदियों और गड्ढों में पानी भर जाता है तो मुख्य मार्ग के रास्ते से गांव तक पहुंचना दूभर हो जाता है, क्योंकि जगह जगह सड़कों में गड्ढे हो जाते हैं। निकलने वाले रास्ते में सीने तक पानी भर जाता है और तो और ऐसी स्थिति में अगर कोई बीमार पड़ जाए तो उसे कंधे पर टांगकर अस्पताल ले जाना पड़ता है। सड़क का निर्माण कार्य और सड़क को ऊंचा करवाने के लिए दो हज़ार सत्रह में जहां के ग्रामीणों ने संपर्क मार्ग के लिए कई बार प्रशासन अधिकारियों को आवेदन दिया, लेकिन ग्रामीणों को आश्वासन के सिवाय कुछ नसीब नहीं हुआ। फिर नाराज ग्रामीणों ने इस बार विधानसभा चुनाव में रोड नहीं तो वोट नहीं का विरोध प्रदर्शन लिंक रोड पर बोर्ड लगाकर शुरू कर दिया है। ग्रामीणों ने मुख्यमंत्री और जिलाधिकारियों को ऑनलाइन प्रार्थना पत्र भेजकर समस्या के समाधान की मांग की है। फिलहाल के लिए इतना ही। आगे की तमाम खबरें और अपडेट्स के लिए देखते रहें राष्ट्रीय हिन्दी न्यूज़। जय हिंद।
आप देख रहे हैं राष्ट्रीय हिन्दी न्यूज़।